सहायक को यहाँ पे मिलेंगे पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह लेवल छः के अंदर। हेलो फ्रेंड्स, एक और नई वैकेंसी लेके फिर से आ गए हैं आप सभी के लिए। तो दोस्तों, आज की वीडियो हम बताने वाले हैं आपको उज्जैन में निकली एक रोजगार अपडेट, जिसके तहत दोस्तों आप यहाँ पे सीधी भर्ती में आवेदन कर सकते हैं। सैलरी काफ़ी बड़ी है और दोस्तों आपको ऑफलाइन आवेदन करना है। तो चलिए दिखाते हैं यहाँ पे इसका पूरा विज्ञापन आपको। तो यहाँ पे दोस्तों उप निदेशक की भर्ती है, सहायक निदेशक की भर्ती है, लेखा अधिकारी की भर्ती है, सहायक कार्यालय सहायक की भर्ती है। इसके बाद दोस्तों कनिष्ठ अनुवादक की, हिंदी अनुवादक की भी भर्ती है, वरिष्ठ आशु आशु लिपिक की भर्ती है, मल्टीटास्किंग स्टाफ की भी भर्ती है। इसमें दोस्तों आपको अपना आवेदन पत्र डाक द्वारा लिफाफे के अंदर आपको भेजना है, या आप दोस्तों डायरेक्ट इनके ऑफिस में जाके भी जमा कर सकते हैं। आवेदन पत्र भेजने की यहाँ पे अंतिम तिथि 5 दिसंबर 2022 रखी गई है। इसका विज्ञापन दोस्तों 15 से 21 अक्टूबर के बीच जारी किया गया था। तो 45 दिन का दोस्तों यहाँ पे समय दिया गया है अपने आवेदन पत्र को जमा करने के लिए। ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पे दी हुई है W W dot M S R W V V P dot A C dot in पर भी आप इसमें अधिक जानकारी दे सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद अगली इसमें हम देखेंगे कि इसमें सैलरी कितनी मिलने वाली है, क्या योग्यता रखी गई है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो जो सीधी भर्ती का जो पहला पद है वो है यहाँ पे सहायक निर्देशक असिस्टेंट डायरेक्टर का। सैलरी यहाँ पे शुरू होती है दोस्तों छप्पन हज़ार सौ रुपये से लेके एक लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह के आधार पर रहेंगी। और यहाँ पे डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। अगर एजुकेशन की बात करें तो आपका यहाँ पे ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए किसी भी विषय में। अधिकतम आयु सीमा यहाँ पे दोस्तों पैंतीस वर्ष यहाँ पे रखी गई है। तो इसके बाद दोस्तों अगली जो वैकेंसी है यहाँ पे असिस्टेंट सहायक की भर्ती है। तो सहायक को यहाँ पे मिलेंगे पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह लेवल छः के अंतर्गत यहाँ पे दोस्तों आपको वेतन दिया जाएगा। और यहाँ पे आपकी जो योग्यता रहेंगी, आपका यहाँ पे बैचलर डिग्री मतलब कि आपके पास जैसे कि B A, B S C, B com, B E, B tech वाले भी दोस्तों इसे अप्लाई कर सकते हैं। और आपका दोस्तों यहाँ पे आपको हिंदी एंड अंग्रेजी में कार्य करना आना चाहिए। अधिकतम आयु सीमा जो रहेंगी यहाँ पे तीस वर्ष से आपकी अधिक नहीं होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों अगली पोस्ट है यहाँ पे जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की। तो इनको भी जो सैलरी रहेंगी यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये प्रति माह दिया जाएगा। सीधी भर्ती है। योग्यता की बात करें दोस्तों तो आपका यहाँ पे मास्टर डिग्री होना चाहिए आपके पास Hindi with English as compulsory subject के साथ में। अगर आपने एम ए हिंदी किया है इंग्लिश के साथ में अगर सब्जेक्ट है आपके इसमें तो दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। या अगर आपने एम ए इंग्लिश किया है और आपके इसमें एक हिंदी सब्जेक्ट रहा हो तब भी आप दोस्तों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो मास्टर डिग्री वाले हिंदी ट्रांसलेटर अर्थात अनुवादक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगली वैकेंसी है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, ग्रुप सी के अंतर्गत। सैलरी आप दे सकते हैं काफ़ी बड़ी है, अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक आपका यहाँ पे वेतनमान रहेगा, पे स्केल रहेगा।
और यहाँ पे दोस्तों जो सीटें हैं, तीन सीटें रखी गई है। योग्यता की बात करें तो दोस्तों इसमें दसवीं पास वाले भी आवेदन कर सकते हैं या आईटीआई पास वाले भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों दोनों ही लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसमें आयु सीमा जो रहेंगी अठारह से पच्चीस वर्ष रखी गई है और आप डायरेक्टली यहाँ पे दोस्तों इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ का काम जो रहता है वो छोटे लेवल पर रहता है, लेकिन सैलरी आपको काफ़ी बड़ी दी जाती है। तो काफ़ी फ़ायदा है दोस्तों, गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब है, तो ज़रूर आपको इसमें अप्लाई करना है। आवेदन भेजने से पूर्व दोस्तों यहाँ पे कुछ जनरल टर्म एंड कंडीशंस, नियम और शर्तें बताए गए हैं। इनको दोस्तों आपको अच्छे से पढ़ लेना है। ये सब चीज़ें दोस्तों यहाँ पे अंग्रेजी भाषा में लिखी हुई है। तो मेन मेन पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे ये आपसे कह रहा है कि आपको जो है अपना आवेदन पत्र आपको यहाँ पे इनके दिए हुए एड्रेस पे आपको सेंड करना है। एप्लीकेशन के ऊपर आपको जरूर लिखना है, मतलब आपको जो लिफाफा रहेगा उसके ऊपर आप लिखेंगे एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट. आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट का नाम आप उल्लेख करेंगे और एड्रेस आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है। तो इस एड्रेस पे दोस्तों आप भेज सकते हैं। ये पूरा एड्रेस आपको उसमें लिख देना है। तो स्पीड पोस्ट दोस्तों आप इसे भेज दीजिएगा, किसी अन्य गलत साधन का मत भेजिएगा और किसी प्रकार की गलत जानकारी भी दोस्तों आपको इस आवेदन पत्र के साथ में नहीं देनी है। आवेदन पत्र का फॉर्मेट दोस्तों इन्होंने यहाँ पे दिया हुआ है, नीचे में आप देख सकते हैं। तो ये जो प्रोफार्मा है ये सीधी भर्ती वालों का है, जिनको डायरेक्ट भर्ती चाहिए यहाँ पे इनके विभाग में। तो ये इसका फॉर्म आपको मिल जाएंगे दोस्तों, मैं आपको लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहले दोस्तों आप जब फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे इसका प्रिंट निकाल के, तो किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पोस्ट का नाम दोस्तों इस जगह पे आपको लिखना है। फिर इस जगह पे आप नाम लिखेंगे अपना, फिर यहाँ पे फादर्स नेम लिखेंगे। अगर शादीशुदा महिला आवेदन कर रही है तो अपना हस्बैंड नेम भी यहाँ पे लिख सकती है। यहाँ पे आपको फ़ोटो लगा देना है, सेल्फ अटेस्ट करेंगे उसे। उसके बाद आपको अपनी जन्म तारीख यहाँ पे लिख देना है, पहले डेट फिर मंथ फिर ईयर, और उम्र कितनी होती है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। आप किस कैटेगरी के हैं, S C S T O B C E W S, वो उसका उल्लेख करेंगे। अपना आधार नंबर लिखेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका पत्राचार का पता, एड्रेस लिखेंगे, टेलीफोन नंबर और ईमेल आईडी आपको लिखना होगा। फिर परमानेंट एड्रेस भी लिख देंगे यहाँ पे, आपका जो भी है कंप्लीट एड्रेस लिखिए। फिर दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो सबसे पहले दसवीं, फिर उसके बाद जो भी आपका एजुकेशन दोस्तों यहाँ पे तीन कॉलम दिए हुए हैं और ज़्यादा कॉलम नहीं है तो आप यहाँ पे कम इसमें अपनी अपनी जो भी शैक्षणिक योग्यता है बता सकते हैं। कोर्स का नाम लिखेंगे, आपका यूनिवर्सिटी बोर्ड जो भी था, कितने समय का उसका ड्यूरेशन था, मतलब एक साल का था, दो साल का था, तीन साल का था, ईयर पासिंग क्या था, मेन सब्जेक्ट क्या थे और क्या विशेषज्ञता थी, कौन से विषय में आपने विशेषज्ञता हासिल की उसकी जानकारी, और फिर यहाँ पर दोस्तों डिवीज़न परसेंटेज जो भी है आप यहाँ पे लिख सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पे अगर आप कहीं काम कर रहे हैं, कहीं जॉब कर रहे हैं तो उसकी जानकारी दोस्तों यहाँ पे उसकी डिटेल फिल कर सकते हैं। इसके बाद यह है दोस्तों आपके अनुभव के बारे में पूछता है, कहीं अगर आपने काम किया है किसी जगह पे तो उसकी जानकारी दोस्तों आप यहाँ दे सकते हैं। तो ऑफिस का नाम, किस पोस्ट पे थे, रेगुलर थे, टर्म टेम्परेरी थे, परमानेंट थे, लेवल क्या था, कब से कब तक काम किया और क्या ड्यूटीज़ थी दोस्तों आपकी उस जगह पे, वो यहाँ लिख सकते हैं। यहाँ पे कॉलम दिए हुए हैं एक दो तीन चार, तो यहाँ पे अपने हिसाब से आप दोस्तों फिल कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे आपसे कंप्यूटर की स्किल्स पूछता है, तो कंप्यूटर में आपको क्या क्या चलाना आता है, M S Word, M S Excel या और भी जो भी चीज़ें आती है दोस्तों उसकी जानकारी अपनी स्किल्स यहाँ पे दो लाइन दी हुई है, तो जो जो आपको आता है कंप्यूटर के बारे में जो ज्ञान है आप लिख सकते हैं। कोई स्पेशल कोर्स या सर्टिफिकेट दोस्तों आपने अगर आपने किया है तो उसका उल्लेख दोस्तों यहाँ पे आप कर सकते हैं। फिर है दोस्तों यहाँ पे सर्टिफाई, मतलब कि अब यहाँ पे आप अपना नाम लिखेंगे, पोस्ट लिखेंगे, इस जगह पे अपना साइन करेंगे, डेट डाल देंगे और इसे दोस्तों लिफाफे के अंदर डाल के आपको डाक द्वारा भेज देना है। और फिर दोस्तों इंतज़ार करते रहना है कि आखिर कब आपका नाम आएगा इस भर्ती में और कब आपके हाथ में ज्वाइनिंग लेटर होगा, क्योंकि इंतज़ार करने के अलावा दोस्तों कुछ कर ही सकते हैं, सब्र का फल काफ़ी मीठा होता है। इसी के नीचे दोस्तों आपको देख सकते हैं यहाँ पे और एक फॉर्म दिया हुआ है, तो ये जो फॉर्म है ये जो प्रतिनियुक्ति के आधार पे है उन लोगों के लिए है। तो प्रतिनियुक्ति के आधार पे यहाँ पे जो भर्तियाँ हो रही है वो है दोस्तों यहाँ पे डिप्टी डायरेक्टर की, असिस्टेंट डायरेक्टर की, अकाउंट ऑफिसर की और सीनियर स्टेनोग्राफर की। तो ये जो होंगी भर्ती प्रतिनियुक्ति के आधार पे होंगी। अब प्रतिनियुक्ति के आधार पर भर्ती क्या होती है दोस्तों, अगर आपको नहीं पता तो comment करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। तो वो लोग भी यहाँ पे इस फॉर्म को निकाल के भर सकते हैं। तो उनका फॉर्म में दोस्तों कुछ इस प्रकार से है, लेकिन आपको यहाँ पे थोड़ा अपना विभाग का एक्सपीरियंस लगाना पड़ता है जो कि थोड़ा सा हाई लेवल का रहता है। और फिर यहाँ पे ये सब चीज़ें रहती है, तो ये उनके लिए है जो पहले से काम कर रहे हैं, दोबारा प्रतिनियुक्ति चाहते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको सारी जानकारी समझ में आ गई होंगी। अगर कुछ पूछना हो तो comment में पूछ लीजिए, इंस्टाग्राम में मैसेज कीजिए। और दोस्तों अभी की वीडियो इतना ही, फिर मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में नई रोजगार की अपडेट लेके आप सभी के लिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और वीडियो शेयर करना चाहते हो तो शेयर भी कर सकते हैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, नमस्कार।